बीते दिन Elvish यादव को अरेस्ट किया गया। जुडिशियल कस्टडी में भी, रिमांड में भी वो जा चुके हैं चौदह दिनों के लिए नोएडा पुलिस की। ऐसे में Elvish के इस अरेस्ट पर, जो कि वो स्नेक वेनम केस में हुए हैं, इस पर बहुत से लोगों के बहुत सारे रिएक्शन सामने आए हैं। देखा जाए तो बहुत Youtubers ने भी अपनी ओर से आ, कुछ बातें Elvish के तमाम कंट्रोवर्सीज पर आज तक कही हैं और भी कहते हुए नजर आए हैं। देखा जाए तो फुकरा इंसान यानी कि अभिषेक मल्हन ने कुछ भी डायरेक्टली नहीं लिखा Elvish की इस कंट्रोवर्सी के बारे में, उनके एक्चुअली अरेस्ट के बारे में, लेकिन उसके बाद उनका एक पोस्ट ज़रूर सामने आया, इंस्टा स्टोरी उन्होंने शेयर की जहां पर उन्होंने श्री कृष्ण जी की तस्वीर के साथ एक अपनी तस्वीर लगाई हुई थी और लिखा हुआ था गॉड ब्लेस ऑल। वहीं से के साथ अगर बात की जाए तो उनके सभी दोस्तों की, तो वो फ़िलहाल चुप्पी साधे हुए हैं इस पूरी कंट्रोवर्सी पर। सिर्फ उनका ये कहना है, जो कि उनके फेलो Youtubers हैं, उनके का, काफ़ी अच्छे दोस्त हैं, कि स्टे स्ट्रॉन्ग, Elvish ज़रूर बाहर आ जाएगा। साथ ही साथ रजत दलाल और राजीव, इनकी भी कंट्रोवर्सी हाल ही में काफ़ी उछली थी और राजवीर जो कि Elvish के दोस्त भी काफ़ी अच्छे हैं, उन्होंने मैक्सन के साथ हुए इस मामले में उनका साथ भी खूब दिया था। उनका ये कहना है कि बेचारे के ऊपर एक के बाद एक मुसीबत आती जा रही है, उसके लिए कोई पूजा पाठ करो, इसका समय बुरा चल रहा है। Elvish यादव के लिए मुनावर फारूकी से भी बात हुई और मुनावर ने कहा कि इस कंट्रोवर्सी पर, एक्चुअली अरेस्ट पर वो कुछ जानते नहीं थे, लेकिन सुनकर उन्हें बहुत शौक ज़रूर लगा है। तमाम इस वक्त उनके Elvish आर्मी वाले उनका साथ देते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ ऐसे ट्विटर स्पेस भी सामने आए हैं जहां पर लोगों को रोते हुए देखा जा रहा है, जो ये कहते हैं कि उनका विश्वास उठ रहा है अब पुलिस वालों से, हमारे लॉ से, जो कि Elvish को फंसाने के लिए इस हद तक जा चुके हैं। क्या कहेंगे आखिर इस बारे में आप सभी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब के बिना बिल्कुल भी ना जाए।